हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जेटेट मेंस को लेकर सबसे बड़ी खुशखबरी क्या आई है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे और बिल्कुल आसान भाषा में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या सरकार इस पे अपनी राय बना चुकी है, कैबिनेट की बैठक में क्या चीज़ें जो है सामने आई है आप लोगों के मेरे सामने भी। तो इन सारी बातों को ना इस वीडियो में हम लोग समेटने की कोशिश करेंगे। छब्बीस हज़ार एक जो पीआरटी टीचरों की रिक्रूटमेंट होने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं, जिन लोगों ने जे टेट 2012 और 16 का पेपर अभी तक नहीं देखा है और वो मेंस की तैयारी कर रहे हैं, जिनके पास पेपर नहीं है वो सेवेंटी रुपीज़ में ये पेपर एक्वायर कर सकते हैं, देख सकते हैं। आने वाले एग्जाम की तैयारी के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से जो जे टेट देने वाले हैं उनके लिए जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Paper आपको वहाँ से बिल्कुल मिल जाएगा। इंस्टा पे at the rate I Mithun Singh पे आपको मुझे फॉलो कर लेना। थ्रेड पे भी सेम जो है वो आपको मिल जाएगा आईडी। आगे देख लेते हैं जेटेट की परीक्षा का क्या होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। ये पेपर कटिंग आपके पास आ गई होगी। देखिए इसमें क्या-क्या बातें कही गई है। सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा अब 200 की जगह 180 अंकों की परीक्षा होगी। तो इसमें देखिए क्या बातें हो रही है ना, बार-बार सहायक आचार्य यानी कि आप समझ लो सीधी सीधी बात है कि पीआरटी टीचर के लिए जो रिक्रूटमेंट होने वाली है वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए, अब इसको बदल दिया गया है। पहले आपने यहाँ से देखा होगा न्यूज़पेपर की हेडलाइन छपी थी कि 200 नंबरों को तीन अलग-अलग सब्जेक्ट में कैसे बांटेंगे, एक नंबर जो है बीच में बच जा रहा था। तो ऐसे में क्या किया गया, 180 अंक का ही परीक्षा कर दिया गया। सरकार के द्वारा जो है 180 अंकों की परीक्षा ली जाएगी, ऐसा सरकार ने कहा है। यहाँ से आप देख लो, कक्षा छः से आठ तक में शिक्षक की नियुक्ति में तीन वैकल्पिक विषयों के लिए अब साठ-साठ अंकों की परीक्षा होगी, गणित, रसायन या फिर फिजिक्स यानी कि भौतिकी। इसी तरह से जिनका बायो होगा वो मैथ हट जाएगा। तो इस तरह की बात वहाँ पे कही गई है कि सब्जेक्ट का जो कंसर्निंग सब्जेक्ट है वो साठ-साठ नंबरों का अब तीन अलग-अलग ग्रुप में लिया जाएगा, ऐसा सरकार का मानना है। तो इससे क्या बात सामने आती है, सबसे पहली बात ये सामने आती है कि सरकार का जो रुख है जेटेट नई परीक्षा को लेकर कोई कदम सरकार नहीं उठा रही है। सरकार को कोई फर्क भी नहीं पड़ रहा है, क्योंकि छात्र जो है ना कोई आंदोलन कर रहे हैं ना कोई शोर शराबा हो रहा है, तो सब अपने अपने घरों में दुबके हुए हैं, पड़े हुए हैं और ऑनलाइन आकर भी जो है जेटेट परीक्षा को कंडक्ट कराने के लिए जो है कोई भी प्रयास नहीं किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल सरासर गलत है। जेटेट की परीक्षा होनी ही चाहिए हर साल, बट हो नहीं रही है पिछले छः सात सालों से। तो ऐसे में देखिए क्या गड़बड़ियाँ आ रही है सामने में, कोई हक की आवाज़ नहीं उठा रहा है कुछ लोगों को छोड़कर। मैं अपने आप को उसमें इंक्लूड नहीं करता हूँ। घर पे बैठ के कोई भी बात बोल देना बहुत आसान होता है, बट उसे निभाना या कर पाना बड़ा ही मुश्किल होता है। कुछ लोगों ने हाई कोर्ट में जो है अपील दायर कर रखी है, दो तीन सुनवाइयाँ हुई है, लेकिन कोर्ट से अभी तक कुछ पॉजिटिव आउटपुट सामने नहीं आया है। तो ऐसे में आपको थोड़ा और पेशेंसली जो है वेट करना होगा हाई कोर्ट का। सरकार ने बिल्कुल क्लियर कर रखा है कि भैया हम तो नौकरी ना देते और ना ही जेटेट हम एग्ज़ाम लेने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए सरकार का रुख साफ है कि ये जेटेट नया नहीं कराएंगे। आप लोग आंदोलन या फिर कोर्ट के माध्यम से ही सरकार जो सोई हुई है उसे जगाने का काम आप दो माध्यम से कर सकते हो, या सरकार के खिलाफ नारेबाजी करो, सरकार को जगाओ। सोई हुई सरकार है, कुंभकर्ण की नींद में डूब गई है सरकार, उसे आप वहाँ से उठा सकते हो तो उठाइए, अदरवाइज विरोध कीजिए, या नहीं हो सकता है तो हाईकोर्ट में जिन लोगों ने याचिका दायर करी है उनका सपोर्ट जरूर कीजिए, चाहे वो आर्थिक हो, शारीरिक तौर पे हो, किसी भी तरह से अगर आप आंदोलन में अगर एक अठन्नी भी गिराते हो तो उससे फ़र्क तो आएगा ही आएगा डेफिनेटली। मैं किसी को नहीं बोलूँगा किसी चंदा देना है नहीं देना है, आपकी मर्जी, आप जैसे चाहो आंदोलन को सपोर्ट तो जरूर करो, क्योंकि एंड ऑफ द डे में आप ही को फ़ायदा होगा। जेटेट सोलह वाले के लिए एक मार्मिक और संदेश मैं भेज ही देना चाहता हूँ कि भैया अगर आपके अंदर क्षमता है, प्रतिभा है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग बहुत सारी संख्या में हैं जिन लोगों ने पैसे उधार लेकर, कर्ज लेकर जो है।